है हलो एब्रीवान वेलकम टू फिलिसिफिकल स्टाडी सबसे पहले आप सभी को बहुत बहुत सुक्रिया हमरे चलन के साथ जुड़ने के लिए और अगर आप यह वीडियो पहले बाइच देख रहे हो तो अभी चलन को सब्सक्राइब कर लिजिए और उसके साथ जो बेल बना है उसको प्रेस कर लिजिए ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और आपको प्रिपारशन और आच्छे तरगे से चलते रहे हैं ठीक है आज हम डिसकस करेंगे बैसिक रिकॉर्टमेंट सब टीचिंग की मतलब टीचिंग की क्या क्या रिकॉर टीचर एंड स्टूडेंट यह पर टीचिंग की बात हो रही है तो टीचर होना ज़रूरी है और स्टूडेंट भी होना ज़रूरी है अगर टीचर नहीं है तो स्टूडेंट को कौन टीच करेंगा और स्टूडेंट नहीं है तो टीचर किसको टीच करेंगा ठीक है और teacher अपने teaching को बाइतर तरीके से करने के लिए and different types of methods use करते है, strategies use करते है, aids use करते है and learning materials भी use करते है teaching को है? teaching is a complex activity so the teacher needs to be devoted and determined for the better future of students students को क्या करना चाहिए? students को also have an interest, students in the subject activities, student को subject में interest देखना पड़ता है so that teacher will be motivated and they will teach them properly teaching में discipline होना बहुत जोरी है, अगर discipline नहीं है तो class में teacher will not be able to teach students properly no matter how he qualified or she qualified is ठीक है, और classroom environment क्या होना चाहिए? encourages effective communication and interaction ठीक है, मतलब classroom में teacher अपने communication skill को बढ़ाएगे और students के साथ communication करेंगे और students क्या करेंगे वो interaction करेंगे, ठीक है अई थी आमारे आज की class I hope यह class आपको अच्छे लगए होगे, अगर अच्छे लगए तो like, comment and share करेंगे दोस्तों के साथ because sharing is caring, thank you for watching the video लस्ट में telegram channel को जोरी जान करेंगे फ्रेजबिकर स्टॉडी प्रेजबिकर स्टॉडी